इस वीडियो में हम coconut ice candy बनाना सिखाएंगे, जिसको हम लोग पिस्ता आइसक्रीम भी बोलते हैं। इसके लिए हम 20 लीटर पानी एक टंकी में नाप लेते हैं। जो भी हम फार्मूला बता रहे हैं ये 20 लीटर मिक्सचर के लिए है। पूरा 20 लीटर मिक्सचर के लिए क्या-क्या डालना है उसके लिए सारा फार्मूला है। हमने 20 लीटर पानी एक टंकी में नाप लिया। अब इस 20 लीटर पानी में साढ़े तीन किलोग्राम, साढ़े तीन किलोग्राम चीनी डालना है। ये देखिए साढ़े तीन किलोग्राम चीनी डाल दिया। इस 20 लीटर मिक्सचर में 40-40 एम एल की 500 आइस कैंडियाँ तैयार होंगी। इसमें 10 से 15 ग्राम मीठा डाल लेना है। इसी मिक्सचर में 10 से 15 ग्राम मीठा डाल लेना है। वो देखिए मैंने डाल लिया। अब इसमें हमें 500 ग्राम या तो गरी लच्छा डालना है या गरी बुरादा डालना है। वैसे मेरा सुझाव ये है कि आप पिस्ता या coconut ice cream बना रहे हैं तो आप गरी लच्छा का उपयोग कीजिए। गरी लच्छा से आइसक्रीम ज़्यादा अच्छी बनती है। मैं तो गरी लच्छा ही उपयोग में ले रहा हूँ। ये देखिए मैं 500 ग्राम इसमें गरी लच्छा डाल लिया। अब इसमें डालना है हमें एसेंस और कलर। इस मिक्सचर में हमें एसेंस और कलर डालना है। इस 20 लीटर में हमें 15 एम एल, कितना, लगभग 15 एम एल एसेंस डालना है। 15 एम एल coconut एसेंस डालना है। ये देखिए 15 एम एल coconut एसेंस डाल लिया। अब हमको डालना है इसमें कलर। कलर 20 लीटर मिक्सचर में लगभग 10 ग्राम, 10 से 12 ग्राम coconut या पिस्ता कलर जो होता है, हल्का ग्रीन कलर होता है, वो डालना है 10 से 12 ग्राम। कितना, 10 से 12 ग्राम कलर डालना है, पिस्ता कलर डालना है। ये देखिए ये पिस्ता कलर है, वो डाल लिया। अब इसकी क्वालिटी को और अच्छा करने के लिए हमें 2 से 3 लीटर शुद्ध दूध डाल लेना है। ये ऑप्शन है, अगर आप चाहें तो ना भी डालें। अगर क्वालिटी अच्छी करना चाहते हैं तो आप 2 से 3 लीटर पूरे मिक्सचर में शुद्ध दूध डाल लीजिए। फिर इस पूरे मिक्सचर को अच्छे से मिला लीजिए, बहुत अच्छे से मिला लीजिए। इसको मिलाने के बाद जो भी आपके पास Ice candy के मोल्ड हैं उसमें फुल कर दीजिए, उसको अच्छे से भर दीजिए। ये देखिए ये जैसे भरा जा रहा है, इसको मोल्डों में डाल दीजिए। ऐसे डालने के बाद इसको पूरा सही कर लीजिए।
अब इस मोल्ड को, मोल्ड भरने के बाद इन मोल्डों को हमें पॉप्सिकल मशीन में डालना है, जो ब्राइन मशीन होती है उसमें डालना है। आप कहेंगे तो हम ब्राइन मशीन का भी एक वीडियो बना देंगे। इस देखिए, इस मोल्ड को हमें पॉप्सिकल मशीन में डाल देना है। ये, ये देखिए, इसमें डाल देना है। इसमें डालने के एक से डेढ़, डेढ़ दो मिनट बाद हमें इसमें स्टिक्स लगाने हैं। जो स्टिक्स लगाने हैं उन स्टिक्स को पहले हमें पानी में भिगो लेना, उसके बाद लगाना है। पानी में भिगो के निकाल लेना, फिर स्टिक्स लगा देने हैं। ये देखिए, ऐसे जितने भी सांचे हैं, जितने भी सब में लगा देना है। ये, ये स्टिक्स ऐसे लगा देना है। ये देखिए, अच्छे से बिल्कुल सीधा स्टिक्स लगा देना। अब सारे मोल्ड डालने के बाद इसको 20 से 25 मिनट ब्राइन, जो पॉप्सिकल मशीन है, उसमें पड़ा रहने देते हैं। 20 से 25 मिनट में ये सारा जो मिक्सचर इसमें मैंने भरा था ये पूरा जम जाएगा। ये देखिए, जमने के बाद इन एक एक मोल्ड को आराम से निकाल के इस तरह नॉर्मल पानी में मोल्ड को नीचे डुबो के ये जितनी भी कैंडियाँ हैं ऐसे निकाल लेना। ये देखिए, सारी कैंडियाँ आराम से निकल आएंगी। ये पिस्ता आइसक्रीम बन गई, जिसको हम लोग coconut ice cream भी बोलते हैं। ये देखिए, ऐसे सारी आइसक्रीम निकाल लेना। अब इनकी पैकिंग कर देना है, बस इनकी पैकिंग कर देना है। पैकिंग करने के बाद आपको स्टोरेज में लगा देना।